नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक और इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो में। इस वीडियो में हम देखेंगे Vedanta की जर्नी एक स्क्रैप मेटल कंपनी से कैसे एक लार्ज मेटल और माइनिंग पब्लिकली ट्रेडेड कंपनी में हुई। और हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि जो Vedanta पब्लिक से प्राइवेट कंपनी फिर से होने जा रही है, उससे अगर आप उसके शेयर होल्डर हो तो आप उसका प्रॉफिट कैसे ले सकते हो मल्टीफोल्ड्स में। Vedanta कंपनी की हिस्ट्री काफ़ी इंटरेस्टिंग रही है। इसकी शुरुआत पटना में जन्मे anil agarwal द्वारा की गई थी। 1970 के स्टार्टिंग में इन्होंने जो कंपनी स्टार्ट की थी वो थी मेटल स्क्रैपिंग की, और 1976 में उन्होंने एक कंपनी एक्वायर किया था शमशेर स्टेरलिंग। बाद में इन्होंने sterlite कंपनी को मर्ज कर दिया sesa goa के साथ और इसका नाम रख दिया गया सेसा sterlite. 2002 में इस सेसा sterlite को ही रीनेम करके Vedanta रख दिया गया। Vedanta की जो पेरेंट कंपनी है VRL यानी कि vedanta resources limited, उसको लिस्टिंग करवाया गया लंदन स्टॉक एक्सचेंज में 2003 में, और ये इंडिया की पहली कंपनी थी जो लंदन स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड हुई थी। फिर 2016 में VRL की एक और कंपनी Cairn इंडिया को Vedanta के साथ मर्ज कर दिया गया। फिर साल आया 2018। 2018 में VRL को जो स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड कर रहे थे उससे डिलिस्ट करा दिया गया और जो VRL कंपनी है उसको भी प्राइवेट कंपनी बना दिया गया। और आज समय है मई 2020 का, जिस समय जो Vedanta की पेरेंट कंपनी है VRL ने, उन्होंने अनाउंस किया है कि NSE और BSE दोनों से Vedanta को डीलिस्ट कर दिया जाएगा, यानी कि अब जो है NSE और BSE में ये पब्लिकली ट्रेडेड कंपनी नहीं रहेंगी और Vedanta एक प्राइवेटली ओन्ड कंपनी हो जाएगी। अब ब्रीफली हम जान लेते हैं कि कोई भी कंपनी पब्लिक बनती है तो उसका मेन रीज़न होता है पब्लिक से फंड रेज करना और अपने कंपनी को एक्सपेंड करना। और दूसरा एक और रीज़न होता है कि कंपनी का जो पब्लिक ट्रेडेड लिमिटेड कंपनी का एक जो तमगा मिलता है, जो ब्रांड वैल्यू होता है, उसको क्रिएट करने का। अब हम ब्रीफली जान लेते हैं कि कोई भी कंपनी जब पब्लिक ट्रेडेड कंपनी लिस्ट होती है किसी भी एक्सचेंज में, तो फिर बाद में प्राइवेटली ओन्ड कंपनी क्यों बनना चाहती है। जब भी कंपनी कोई पब्लिकली लिस्टेड होती है स्टॉक एक्सचेंज में तो उसको बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करना पड़ता है। जो कंपनी का फोकस जो उनका ग्रोथ में होता है वहाँ से हट के उनको रिपोर्टिंग में चला जाता है कि क्वार्टरली कैसे रिजल्ट पेश करने हैं या फिर कैसे उसको मीट करना है। इसके अलावा जो उनके प्रमोटर्स होते हैं उनके पास जो कंपनी का ओनरशिप होता है वो हंड्रेड परसेंट नहीं रह जाता है, क्योंकि वो लगभग फिफ्टी परसेंट जो है पब्लिक शेयर्स के थ्रू पब्लिक होल्डिंग में चला जाता है। तो वो जो डिसीजन लेना चाहता है कंपनी के ग्रोथ या ऑपरेशनल चेंजेस के लिए वो खुद से नहीं ले सकते, उनको जो शेयर होल्डर्स रहते हैं उनका मीटिंग में उनकी राय लेनी पड़ती है और बहुत सारे जो स्टेक होल्डर होते हैं सबकी सहमति होनी चाहिए। जब भी कंपनी पब्लिक से प्राइवेट हो जाती है तो उसका जो ऑनरशिप हो जाता है वो फुल्ली हो जाता है जो उसके प्रमोटर्स होते हैं। तो कोई भी डिसीजन चाहे वो ऑपरेशनल हो या फाइनेंशियल हो, वो खुद से कंपनी ले सकती है और अपने बिजनेस को अच्छे से टेक केयर कर सकती है और उसको ग्रोथ के पाथ पे ले जा सकती है। Vedanta के केस में जो Vedanta का प्रमोटर्स है, यानी कि अनिल शर्मा जी की जो कंपनी है VRL या Vedanta रिसोर्स लिमिटेड, उनके पास जो इनका होल्डिंग है वो है 50.14% का, और जो पब्लिक ट्रेडेड कंपनीज या फिर पब्लिक ट्रेडेड जो शेयर्स है उनका जो रेशियो है वो है 49.86 का। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जो Vedanta की पेरेंट कंपनी है VRL, उनके पास दो और बड़ी कंपनीज के बड़े स्टेक्स हैं। जैसे कि पहला एक है बालको यानी कि भारत एल्यूमिनियम कंपनी, इसकी 51% हिस्सेदारी VRL के पास है। और दूसरे एक और बड़ी कंपनी है HZL यानी कि हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड, इसकी जो 65% की हिस्सेदारी है वो है VRL के पास। अब हम आते हैं उस पॉइंट पर जिसका आप बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। जब भी कोई कंपनी डिलिस्ट होती है एक्सचेंज में तो उससे प्रॉफिट आप कैसे कमा सकते हैं अगर आपके पास शेयर्स हैं उस कंपनी के। इस केस में अगर आपके पास Vedanta के शेयर हैं और Vedanta अगर NSE और BSE से डिलिस्ट हो रही है तो आप कैसे प्रॉफिट कमा सकते हैं। प्रॉफिट कमाने का पहला तरीका तो कंपनी ही आपको दे रही है, क्योंकि इस केस में Vedanta वॉलंटियरली ही डिलिस्ट हो रही है, तो आपसे वो आपके पास जो शेयर है उसको एक फिक्स प्राइस पे यहाँ पे 87.5 रुपीज़ में आपको बाय बैक कर रही है। तो आपके पास अगर शेयर 87 रुपीज़ से पहले का ख़रीदा हुआ है यानी कि कम रेट पर ख़रीदा हुआ है, तो आप 87.5 में इसको बेच करके आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लेकिन कोई शेयर होल्डर अगर इस प्राइस पे अपने शेयर को नहीं बेचना चाहता तो उसको अपने पोर्टफोलियो में रख सकता है, लेकिन क्या होगा कि वो आपको NSE या BSE में ट्रेड करने के लिए ऑप्शन नहीं मिलेगा। फिर इससे क्या होगा, आपको उसको किसी और को बेचना पड़ेगा और उसके लिए आपको ख़रीदार खोजने पड़ेंगे। तो यहाँ पे क्वेश्चन निकल के आता है कि जो फ्री फ्लोट शेयर्स मार्केट में रह जाता है उसको भला क्यों खरीदेगा, वो तो मार्केट से डिलिस्टेड कंपनी का शेयर है। तो इसका जवाब है कि जो पेरेंट कंपनी है वही अपने स्टेक को 100% एक्वायर करने के लिए जो मार्केट में रिमेनिंग 1% या 2% शेयर रह जाता है उसको ख़रीदने के लिए थर्ड पार्टी या फिर एक्सटर्नल ब्रोकर्स को हायर करते हैं और उनको कुछ प्रीमियम अमाउंट देते हैं कि सपोज़ Vedanta अगर 87.5 में सारे शेयर्स बाय बैक कर रही थी तो इस वाले स्थिति में वो उसको बोल देगी कंपनी को, थर्ड पार्टी को, कि मैं तुमको 20% यहाँ से प्रीमियम दूंगा, सारे शेयर्स रिमेनिंग जो है मार्केट में उसको खरीद के तुम मुझे वापस करो। तो जो ये थर्ड पार्टी जो होते हैं, थर्ड पार्टी वाले जो ब्रोकर्स होते हैं, वो जिनके पास शेयर रह जाता है उनको कांटेक्ट करते हैं मेल से या फिर कॉल के थ्रू, और उनसे उनको कुछ प्रीमियम ऑफर करते हैं प्राइस, और उस समय आप अपने शेयर को उस प्रीमियम प्राइस पे बेच के निकल सकते हो, आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो। जैसे इंडिया में कुछ जो थर्ड पार्टी या एक्सटर्नल ब्रोकर्स हैं उनके वेबसाइट्स हैं unlisted share broker dot com, delisted stocks dot in, unlisted zone dot com. तो ये जो कंपनीज़ है, ये जो जिनके पास शेयर रह जाता है उनसे शेयर खरीद के उनके पेरेंट कंपनी को बेचते हैं। तो यहाँ पर आपके पास एक अच्छा मौका मिल जाता है कि आपके पास जो शेयर बच गया है उसको प्रीमियम में बेच के आप निकल सकते हो। ये जो प्रीमियम कमाने का तरीका है वो एक्चुअली बहुत ही रिस्की है और ये जनरली उसी कंपनी पे पॉसिबल हो पाता है जो कंपनी वैल्यूबल कंपनी है और जिनका फ्यूचर में ग्रोथ काफ़ी एक्सपेक्टेड है, वैसे कंपनी पे ही ये प्रीमियम मिलता है।
ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है जो इंटरनेट पर अवेलेबल रिसोर्सेज से इकट्ठा किया गया है। Investment in stock market is subject to market risk. Take help of your financial adviser before investing in any stock. Thank you, धन्यवाद।